हाई फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Google Sites को एक custom domain के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। ये मेरी वेबसाइट है जो मैंने Google Sites के ऊपर बनाई हुई है और अभी मैं जो Google Sites का फ्री डोमेन मिलता है Google Sites के अंदर, अभी मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ। और जो मेरी वेबसाइट है मैंने लाइव करके रखी हुई है। ये मेरा फ्री डोमेन है जो Google Sites की तरफ से मिलता है। और मेरे पास एक डोमेन है, मैंने bigrock से एक डोमेन परचेज़ किया हुआ है। तो आज मैं उस bigrock के डोमेन को अपने Google Sites के साथ कनेक्ट करूंगा। तो उसके लिए जो सबसे पहला स्टेप आपने लेना है, आपने जाना है सेटिंग्स के ऑप्शन के अंदर। उसके बाद लेफ्ट साइड पे आपको ऑप्शन मिलेगा कस्टम डोमेन्स का, इस पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद स्टार्ट सेटअप पे क्लिक करेंगे। उसके बाद थर्ड पार्टी पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपको अपना जो डोमेन नेम है custom domain, वो यहाँ पे एंटर करना है। तो उसके लिए मैं एक बार bigrock को ओपन करता हूँ। मैंने लॉगिन कर लिया bigrock की वेबसाइट के अंदर और यहाँ से विजिट टू my account, इस पर आप क्लिक करेंगे तो bigrock का जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो डोमेन नेम है तवेशी जैम, इसका मैं यूज़ करूँगा और इस डोमेन नेम को कनेक्ट करूँगा अपने Google Sites के साथ। तो उसको एक बार ओपन कर लेते हैं और मैं इस डोमेन नेम को एक बार कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। तो ये मेरा डोमेन नेम है तवेशी जैम डॉट इन और आप नीचे एक एरर लाइन दे सकते हैं, this domain is not verified, please verify your ownership. तो आपको इस डोमेन नेम के लिए ओनरशिप वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। तो उसके लिए सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है, वेरीफाई your ownership, और यहाँ पे आपको इस तरह की स्क्रीन खुल के आएगी, गूगल वेब मास्टर। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे एक आप लाइन देख रहे हैं, this tool is going away soon, manage your verification token directly to search console. तो आपने सर्च कंसोल का जो ऑप्शन है गूगल सर्च कंसोल, उसको ओपन करना है। यहाँ से आप इस पर सिंपली क्लिक करेंगे तो ये मेरा गूगल सर्च कंसोल ओपन हो गया। आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो आपका जीमेल लॉगिन होगा ना, वो दोनों अकाउंट में आपके गूगल सर्च कंसोल के अंदर जो आपका जीमेल लॉगिन है और जो आपका Google Sites के अंदर जो जीमेल लॉगिन है वो दोनों सेम होने चाहिए, अलग-अलग नहीं होने चाहिए। ये चीज़ आप एक बार देख लेना। और उसके बाद जब आपका सर्च कंसोल ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आपको ओनरशिप वेरिफिकेशन करना है। तो उसके लिए लेफ्ट साइड पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड प्रॉपर्टी और यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है ऐड प्रॉपर्टी पे। यहाँ पे आपको जो आपका डोमेन नेम है वो एंटर करना है और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है।
इस तरह का विंडो खुल के आएगा, verify domain ownership by DNS records, और ये मेरा डोमेन नेम है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, तो यहाँ दो ऑप्शन होंगे, टीएक्सटी और सी नेम रिकॉर्ड। तो आपने सी नेम पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये जो दो रिकॉर्ड हैं ये आपको अपने bigrock के डोमेन रिकॉर्ड्स के अंदर एंटर करने। तो पहले मैं एक बार bigrock को ओपन करता हूँ, ठीक है। bigrock का पोर्टल ओपन करने के बाद आपने ये डीएनएस रिकॉर्ड्स है, इसको ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे अब हम एक सी नेम रिकॉर्ड ऐड करेंगे। तो मैं सी नेम पे क्लिक कर देता हूँ। सी नेम पे क्लिक करने के बाद आपने वो जो दोनों एड्रेस है वो यहाँ पे कॉपी पेस्ट करने। तो सिंपली पहला वाला आपने कॉपी किया और यहाँ पे फर्स्ट वाले पे आपने इसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद सेकंड वाला जो एड्रेस है सी नेम डेस्टिनेशन, इसको कॉपी करना है और यहाँ पे सेकंड वाले पे इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। और उसके बाद जो टी टी एल लिखा हुआ है इसको आपने टू आवर्स कर देना है और उसके बाद सेव रिकॉर्ड्स पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं सक्सेसफुली सेव हो गया है, रिकॉर्ड जो हमारा ऐड हो चुका है। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप रहेगा ना, आपने इस विंडो को कट करके अपने bigrock के पेज को रिफ्रेश करना है एक बार। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी हम अपने पेज को रिफ्रेश करते हैं तो जो भी रिकॉर्ड हमने ऐड किए होते हैं वो अपडेट हो जाते हैं। तो एक बार फिर से क्रॉस चेक कर लेते हैं। डीएनएस रिकॉर्ड्स के अंदर जाते हैं हम, सी नेम पे क्लिक करते हैं और आप नीचे देख सकते हैं जो हमारा सी नेम रिकॉर्ड्स था वो यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद आपने सर्च कंसोल पे जाना है और वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं ओनरशिप वेरीफाइड, तो हमारा जो वेरिफिकेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपने डन पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आप इस टैब को कट कर सकते हैं। अब आपने वापस Google Sites को ओपन करना है, इसको एक बार कट कर देंगे हम और इसको भी एक बार रिफ्रेश करेंगे Google Sites को। रिफ्रेश करने के बाद आपने फिर से सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, custom domain के ऊपर क्लिक करना है, start setup, third party, next, और यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम एंटर करना है। तो मैं एक बार फिर से इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करते हैं। अब आप देख सकते हैं ब्लू टिक आ गया है और जो वेरिफिकेशन ओनरशिप का जो एरर आ रहा था वो रिजॉल्व हो चुका है। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपने एक सी नेम रिकॉर्ड और ऐड करना है अपने डीएनएस रिकॉर्ड्स के अंदर। तो मैं पहले इसको कॉपी कर लेता हूँ डब्ल्यू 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 को, और उसके बाद वापस आपने bigrock का पेज ओपन करना है, डीएनएस रिकॉर्ड्स पे क्लिक करना है, सी नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो आपने कॉपी किया था डब्ल्यू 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 उसको पेस्ट कर देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट वाला एड्रेस था इसको हम पूरा कॉपी करेंगे एकदम डॉट तक आपने कॉपी कर लेना है और यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे। और उसके बाद जो ये टी टी एल है इसको हम टू आवर्स पे कर देंगे और उसके बाद सेव रिकॉर्ड्स पे क्लिक कर देंगे। रिकॉर्ड ऐड हो गया सक्सेसफुली। उसके बाद हम इस पेज को कट करेंगे और अपने bigrock पेज को रिफ्रेश करेंगे एक बार। रिफ्रेश करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो भी आप एंट्री करेंगे डीएनएस के अंदर, आपने अपने पेज को रिफ्रेश करना है। और एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं डीएनएस रिकॉर्ड्स के अंदर जाके सी नेम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा रिकॉर्ड है वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। रिकॉर्ड ऐड होने के बाद आपने इस विंडो को कट करना है और आपने Google Sites के टैब में जाना है फिर से और यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। और आप देखेंगे जो मेरा डोमेन नेम है वो सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो चुका है। और अगर मैं अब इस साइट लिंक पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे मेरा जो नया custom domain है वो ऐड हो चुका है। एक बार ट्राई करते हैं। तो अभी जो मेरा डोमेन नेम है वो लाइव नहीं हुआ है, मेरा जो custom domain है वो लाइव नहीं हुआ है। तो इसके लिए मुझे कम से कम एक घंटे का वेट करना पड़ेगा। तो मैं इस वीडियो को थोड़ा पॉज कर देता हूँ और जैसे ही मेरा डोमेन नेम लाइव होता है मैं इस वीडियो को फिर से कंटिन्यू करूँगा। तो अभी मैं इसको पॉज करता हूँ थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पे 20 मिनट वेट करने के बाद जो मेरा डोमेन नेम है वो लाइव हो चुका है। आप देख सकते हैं ये मेरा डोमेन नेम है और अगर मैं रिफ़्रेश करता हूँ तो जो मेरा डोमेन नेम है वो लाइव हो गया है। मैं एक बार आपको फिर से दिखाता हूँ। अगर आप साइट लिंक पे क्लिक करें, ये मेरा custom domain है। कॉपी करता हूँ इसको और यहाँ पे हम इसको पेस्ट करते हैं एक बार और आप देख सकते हैं मैंने 20 मिनट का वेट किया और 20 मिनट के बाद जो मेरा डोमेन नेम है वो लाइव हो चुका है। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप रहेगा, आपने domain forwarding को इनेबल करना है bigrock के अंदर। तो bigrock के अंदर जाएंगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा domain forwarding का ऑप्शन। आप अपने डोमेन नेम को सेलेक्ट करेंगे, उसके अंदर आपको जहाँ पे डीएनएस का ऑप्शन रहता है, डीएनएस रिकॉर्ड्स का, वहीं पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे आपको domain forwarding का भी ऑप्शन मिल जाएगा। आपने मैनेज पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी जो domain forwarding है उसको इनेबल कर दिया है। अगर कोई मेरा डोमेन नेम जो है वो विदाउट डब्ल्यू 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 एंटर करेगा तो ये इसको ऑटोमेटिकली रीडायरेक्ट कर देगा मेरे फुल डोमेन यूआरएल पे। तो आपने सिंपली क्या करना है, जो भी आपका डोमेन नेम रहेगा आपने इस बॉक्स के अंदर आपका जो फुल डोमेन यूआरएल है, फॉर एग्जांपल मैं इसको एक बार आपको दिखाता हूँ, ये जो मेरा फुल डोमेन यूआरएल है डब्ल्यू डब्ल्यू ई से लेके डॉट इन तक, इसको मैं कॉपी कर लूँगा और सिंपली यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। आपने इस बॉक्स के अंदर अपना फुल डोमेन यूआरएल एंटर करना है, www.tavishijam.in। Full domain URL enter करने के बाद आपने सेव पे क्लिक कर देना है। सक्सेसफुली अपडेट हो गया। उसके बाद आपने इसको रिफ्रेश कर देना है और जो domain forwarding का जो ऑप्शन है इसको लाइव होने में मैक्सिमम एक घंटे का टाइम लगता है। तो इस तरह आप अपने Google Sites को bigrock के custom domain के साथ कनेक्ट कर सकते हैं सक्सेसफुली। तो यही था इस वीडियो में। Thank you, thanks for watching Windows Techsolutions. Have a nice day.